पेडोलॉजी में मृदा का निर्माण, मृदा के प्रकार का अध्ययन किया जाता है। हार्टिकल्चर में पुष्प का पुष्प एवं फूल देने फल देने वाले वृक्षों का बाग का अध्ययन किया जाता है। माइकोलॉजी में कवकों का अध्ययन किया जाता है। बैक्टीरियोलॉजी में विभिन्न प्रकार के पुष्पों का अध्ययन किया जाता है। स्पर्मोलॉजी में बीजों का अध्ययन किया अध्ययन होता है। वायरोलॉजी में विषाणुओं का अध्ययन किया जाता है। एंथोलॉजी में विभिन्न प्रकार के पुष्पों का अध्ययन किया जाता है। क्रायोलॉजी में सजीवों में शीत प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। लिम्नोलॉजी में स्वच्छ जल में पाए जाने वाले पौधों का अध्ययन किया जाता है। सजीव एवं निर्जीव की विशेषताएँ। सजीव एवं निर्जीव की विशेषताएँ। सजीव निर्जीव कोशिकीय संरचना जीवधारी कोशिका से बने होते हैं तथा इन कोशिकाओं में जीवद्रव्य प्रोटोप्लाज्म मौजूद रहती है। उपचय इसमें संपूर्ण जीवन प्रक्रियाओं का समावेश होता है। इस प्रक्रिया में संरचनात्मक उपचय तथा अवसंरचनात्मक अपचय प्रक्रियाएं शामिल है। निर्जीव में कोशिकीय संरचना निर्जीव में कोशिकीय संरचना मौजूद नहीं होती है। उपचय निर्जीव में यह प्रक्रिया अनुपस्थित होती है। सजीव में श्वसन जीवधारी जीवन के विभिन्न प्रक्रिया हेतु जैव एक पदार्थों को तोड़कर ऊर्जा उत्सर्जित करते हैं। निर्जीव में श्वसन निर्जीव चलने पर शीघ्र ही ऊष्मा का उत्सर्जन करते हैं, परंतु उसका स्वयं उपयोग नहीं करते हैं। सजीव में पोषण इसी के द्वारा सजीव जैविक खाद्य पदार्थ प्राप्त करते हैं जिसका शारीरिक क्रियाओं में प्रयोग होता है। पोषण निर्जीव में पोषण निर्जीव खाद्य पदार्थ ग्रहण नहीं करते हैं। उत्सर्जन सी नंबर उत्सर्जन सजीव में उत्सर्जन बचे हुए खाद्य पदार्थों को मल के रूप में उत्सर्जित करते हैं। निर्जीव में उत्सर्जन निर्जीव में उत्सर्जन नहीं होता है। वृद्धि वृद्धि सजीव में वृद्धि वृद्धि उन पदार्थों को ग्रहण करने में होता है जो शरीर में नहीं पाए जाते हैं। निर्जीव में वृद्धि निर्जीव में वृद्धि उन पदार्थों में होती है जिससे वे बने होते हैं। गति श्वसन में सजीव में गति श्वसन प्रक्रिया के दौरान पैदा की गई आंतरिक ऊर्जा से गति प्राप्त होती है। निर्जीव में गति निर्जीव में गति बाह्य बल लगाने के उपरांत होता है। सजीव में उत्तेजनशीलता अपने लाभ के लिए सजीव उद्दीपन की स्थिति में प्रतिक्रिया करते हैं।
निर्जीव में उत्तेजनशीलता, निर्जीव अपने स्वयं लाभ के लिए प्रतिक्रिया नहीं करते हैं। निर्जीव में सजीव में जनन, सजीव अपने ही समान जीव पैदा करते हैं, इससे नई जातियों तथा नस्लों का सृजन होता है। जनन, निर, निर्जीव में जनन, निर्जीव में किसी भी प्रकार की जनन की प्रक्रिया नहीं होती है, वे आंतरिक रूप से विघटित होते हैं। जीवन चक्र, सजीवों में जन्म, वृद्धि, जनन तथा मरने की प्रक्रिया शामिल होती है, जबकि निर्जीव में जीवन चक्र, निर्जीव में इस प्रकार की पद्धति मौजूद नहीं होती है। Thank you.